Welcome to my YouTube channel. आज हम देखेंगे कैसे एक software को डेवलप करते हैं विथ प्योर python. तो पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था, सपोज़ आपने कोई भी एक डेट रेंज डाल दिया तो उसी डेट रेंज के बीच में जितने भी ट्रेडिंग डेज है उन सभी डेट के लिए एक भाव कॉपी नाम करके एक फाइल मिलता है, एक जिप फाइल मिलता है N S India dot com में। तो उसके अंदर एक सी एस वी फाइल रहता है। तो वो सी एस वी फाइल को कैसे हम लोग विथ python हमारे ड्राइव में वो सेव करते हैं। तो वो वीडियो ही मेन पार्ट है इसका, वो ही मेनली लॉजिकल पार्ट है, तो वो एक्चुअल काम कर रहा है। तो वो वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो एक बार जाके वो देख लीजिए, तो आगे का जो आज जो मैं बताने वाला हूँ तो उसमें आसानी हो जाएगा। तो आज मैंने सिर्फ हंड्रेड लाइंस ऑफ कोड में दिखाऊंगा कैसे एक software को डेवलप करते हैं। तो जो software का जो गेटअप होता है, जो दिखने, जो वहाँ पर बटन होता है, कुछ डालने का जगह होता है, स्पेस होता है, तो वो सब कैसे क्रिएट करते हैं वो सारे के सारे डिटेल्स में मैं आपको बताऊंगा। And how easily we can make that that kind of software आपको भी पता चल जाएगा। थोड़ा भी अगर आपको python आता है तो आप भी मतलब ये बनाना कोई मुश्किल बात नहीं है, सबके लिए बहुत ही आसान है, सिर्फ इंफॉर्मेशन होना चाहिए, बस इतना ही। तो let's go to the PyCharm code editor and I will show you how we can make a software. Actually मैंने यहाँ पर कोड पहले से ही लिख के रखा है, मैंने टेस्ट करके आ, सब कुछ रेडी करके रखा है, क्योंकि आ, हर बात अगर वीडियो के दौरान तक मैंने टाइप करना स्टार्ट कर दिया तो एक्सप्लेन करने में थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए मैंने ऑलरेडी सब कुछ लिख के रखा है। इस कोड को मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, क्योंकि बहुत आ, मैसेज आता है मुझे, सर वो कोड कहाँ है, कोड नहीं मिल रहा है। सपोज़ किसी ने भी ये वीडियो देख के टाइप भी कर लिया तो मे बी वहाँ पर कुछ माइनर सा मिस्टेक हो जाता है, कुछ लेटर्स का इधर से उधर हो जाता है, तो कोड रन नहीं हो पाता है। तो उसका जो एरर देता है ना, वो एरर कुछ और तरीके से दिखता है, तो उस कुछ समझ में नहीं आता है। तो ये मिसकम्युनिकेशन हो रहा है या टाइपिंग में कुछ टाइपो हो रहा है, तो उसके लिए मैंने ये जो कोड है ये मैंने डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा। अभी से जितने भी वीडियो मैं बनाऊंगा सबका कोड मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आपको भी आसान हो जाएगा। अगर कोड रेडीमेड मिल जाता है तो वो आप लोग टेस्ट भी कर सकते हो, उसके अंदर कुछ चेंजेस करके आप सीख भी सकते हो। ये जो कोड मैंने बनाया है इसको मैंने एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो आपको भी आसान हो जाएगा। और ये कोड इतना भी मुश्किल नहीं है, बहुत ही सिंपल है, सिर्फ hundred lines of code. You can see, just you can see this is one hundred one, so there is some space, empty lines also there. So within hundred lines of code we can make a software. That is a very good news.
Okay, now let me explain you each line by line. So at the very beginning we can see some modules. So यहाँ पर क्या है, कुछ मॉड्यूल्स है जो मॉड्यूल को हम लोग यूज़ करके ये कोड बनाए हुआ है। तो यहाँ पर क्या क्या मॉड्यूल मुझे चाहिए, पहला तो डेट टाइम। डेट टाइम क्यों चाहिए? क्योंकि ये तो डेट डेट का ही काम है। हम लोग एक डेट डाल रहे हैं तो वो डेट, दो डेट डाल रहे हैं एक्चुअली, तो दो डेट के बीच में कितने डेज है तो वो सारे के सारे चाहिए। तो उसके लिए क्या चाहिए, डेट टाइम। डेट टाइम मतलब कौन सा date, and time delta. Time delta is a difference between two days. How many days are inside uh, two days, so that will calculate in time delta. And we need O S and zip file. Zip file, because of the zip file we are getting a zip file, we have to unzip it. तो उसके लिए zip file चाहिए। And I O and request. Request also we need to request uh, some U R L. Okay. अगर आपको ये मॉड्यूल्स के बारे में बहुत अच्छे से जानना है तो आप गूगल सर्च करके उसका पूरा का पूरा डॉक्यूमेंटेशन आप ले सकते हो गूगल से, या तो उसका कोड भी अवेलेबल है गिटहब में, आपको सारे के सारे कोड मिल जाएंगे, कैसे वो मॉड्यूल डेवलप किया है किसी ने, तो वो भी आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको वो सीखना है तो आप गिटहब पे जाइए, तो वहाँ पर कोड मिल जाएगा, वो कोड देख के भी वो मॉड्यूल आपको आप सीख सकते हो कैसे मॉड्यूल बनाते हैं, तो वो भी बहुत अच्छा चीज़ है। सपोज़ आपने भी कोई मॉड्यूल बना लिया, ये software का भी कुछ मॉड्यूल्स अगर आपने बना लिया तो आपका काम आसान हो जाएगा वो खुद के पर्सनल यूज़ के लिए। तो नेक्स्ट मॉड्यूल है टीकेंटर। तो ये इस प्रोजेक्ट के लिए सबसे इम्पोर्टेंट मॉड्यूल है। तो ये टीकेंटर क्या कर रहा है, जो ग्राफिक्स का पार्ट है, ग्राफिकल जो इंटरफेस मैं बनाऊंगा तो वो सब कुछ ये टीकेंटर के ऊपर ही है। तो मैंने क्या कर रहा हूँ, टीकेंटर में जितने भी फंक्शंस है उसको मैंने इंपोर्ट कर रहा हूँ। उसके बाद क्या है, टीकेंटर कैलेंडर। तो कैलेंडर भी चाहिए, अगर हमको एक डेट रेंज, एक डेट सिलेक्ट करना है, अगर डेट रेंज के लिए, तो डेट को कैसे सिलेक्ट करते हैं। सपोज हमने क्लिक कर लिया कोई भी डेट के ऊपर, वो एक कैलेंडर दे देगा। तो एक कैलेंडर मिल गया, तो उससे हम लोग को कोई भी डेट सिलेक्ट कर सकते हैं बाय क्लिकिंग, तो वो इजी है। तो उसके लिए कैलेंडर को मैंने इंपोर्ट कर लिया, तो कैलेंडर से डेट एंट्री, और ये टीकेंटर से T T K and file dialog, तो और टीकेंटर से टीके, ये सब चाहिए ये प्रोजेक्ट के लिए। और नेक्स्ट है पी I L. तो पी I L से पी I L क्यों चाहिए, क्योंकि हम लोग देखा था वो अबाउट सेक्शन में मेरा इमेज मैंने डाला था, तो आगे भी देखेंगे वो कैसे यूज़ होता है। तो उसके लिए इमेज के लिए ये मॉड्यूल मैंने यूज़ कर रहा हूँ। तो ये importing part I think it's clear. तो अभी ये पूरा का पूरा जो कोड है इसको मैं कमेंट कर देता हूँ और एक एक करके मैं दिखाता हूँ वो कैसे काम करता है। तो पहले पार्ट है, ये इधर से स्टार्ट करते हैं।
नाउ यहाँ पर विन वेरिएबल में एक टिकेंटर का इंस्टेंस क्रिएट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक टिकेंटर का इंस्टेंस क्रिएट हो गया, तो वही हमारा जो software है उसका इंटरफेस हो गया। तो उसके ऊपर ही हम लोग जो भी जितने भी लेबल्स है, जितने भी इनपुट्स है, जितने भी आउटपुट्स है, जितने भी बटन है, जितने भी मैसेज है, सब कुछ वहाँ पर डिस्प्ले होगा। तो वो जो विंडोज़ जब बनेगा तो वो वो विंडोज़ का एक टाइटल भी मैंने दे दिया यहाँ पर, भाव कॉपी डाउनलोडर, और विड्थ और हाइट भी दे दिया। ये मेरे हिसाब से मैंने डाला है, आप आपके हिसाब से ये आप चेंज करके देख सकते हो कौन सा विड्थ और कौन सा हाइट आपके लिए परफेक्ट है। तो मेरे हिसाब से तो ये ठीक है मेरे लिए। तो यहाँ पर मैंने स्क्रीन विड्थ और स्क्रीन हाइट भी निकाल रहा हूँ, जो भी स्क्रीन का विड्थ है, जो भी स्क्रीन का हाइट है। तो यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, अलाइन स्ट्रिंग। तो यहाँ पर ये जो रूट, जो विंडोज़ का जो जियोमेट्री होगा, जो कितने बाई कितने होंगे, कितने बाई कितने पिक्सल्स हो, होंगे, तो उसका एक डायमेंशन मैंने क्रिएट कर रहा हूँ इसी वेरिएबल में by using width height and screen width screen height. Simply you can take width and height and you, you can uh, develop this also, but I am doing in this way, in my way. Now यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, विंडोज़ डॉट रिसाइजेबल, मतलब क्या है, ये स्टेटमेंट में मैंने विड्थ ट्रू हाइट ट्रू कर दिया। इसका मतलब है विड्थ और हाइट अगर हम लोग चेंज करना चाहते हैं, जैसे मैक्सिमाइज और मिनिमाइज होता है ना कोई भी software का, तो वो अगर चाहिए तो ये रिसाइजेबल को ट्रू करना पड़ता है। तो अगर आपने ट्रू कर दिया तो ये काम करेगा। नाउ इसको मैं रन करके देखता हूँ। एक चीज़ है यहाँ पर, जो विंडोज़ का जो टिकेंटर का मैंने इंस्टेंस क्रिएट कर किया है, तो उसको तो ऑन भी करना पड़ता है। तो ऑन कहाँ से होगा, मतलब वो दिखेगा यहाँ पर मेन लूप में डालना पड़ता है। तो let me let me run this code. यहाँ पर क्या हुआ, भाव कॉपी डाउनलोडर लिख के आ गया ऊपर, तो एक इंस्टेंस क्रिएट हो गया हमारे। तो एक ये डायमेंशन क्या है, जो विड्थ और जो लेंथ जो विड्थ और लेंथ हाइट मैंने डाला था, तो उस हिसाब से ये बन के रेडी है। तो देखते हैं, अगर मैंने इसको ऑफ कर दिया तो ये रन ही नहीं हो पाएगा, मतलब ये जो आउटपुट आ रहा था वो आउटपुट नहीं दिखेगा, वो दिखने के लिए ये चाहिए। नाउ इसके ऊपर हम लोग क्या करने वाला है, इसके ऊपर थोड़ा टैब बनाना है। तो मेरे मेरे जो software था उसमें हम लोग देखे थे लास्ट वीडियो में दो टैब था, एक में तो डाउनलोड हो रहा था और दूसरे में अबाउट मी मैंने कुछ डाल के रखा था, मेरे जो इन्फॉर्मेशन था software का इन्फॉर्मेशन या मेरे बारे में कुछ मैंने लिख के रखा था।
आप चाहे तो वो रख सकते हो, नहीं तो आप ये दूसरे भी बहुत सारा तरीका है वो डिस्प्ले करने का, और मेनू भी आप कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो मैंने इस हिसाब से बनाया, तो मैं दिखा देता हूँ। तो पहले मैं क्या कर रहा हूँ, एक एस टी एल करके एक स्टाइल क्रिएट कर रहा हूँ टी टी के के अंदर, उसको कॉन्फ़िगर भी कर रहा हूँ। वहाँ पर क्या होता है, एक बटन और एक फ्रेम, तो फ्रेम में क्या रहेगा और बटन में क्या क्या रहेगा, तो उस हिसाब से हम लोग यहाँ पर कलर और उसका एक्टिव फोरग्राउंड कलर या बैकग्राउंड कलर या फोरग्राउंड कलर क्या होगा, सब कुछ हम, हम यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो आप चाहे तो ये चेंज करके देख सकते हो इंडिविजुअल पार्ट को वो कैसे इम्प्लीमेंट होता है। हर किसी को तो मैंने डिटेल्स में यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर सकता। आपको अगर इसके ये कॉन्फ़िगर कैसे करता है, इसके ये कमेंट के बारे में अगर जानना है तो इसके बारे में आप गूगल सर्च कर लीजिए, इसका पूरा का पूरा डॉक्यूमेंटेशन आपको मिल जाएगा। क्या क्या वेरिएबल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ कुछ दिया है, कुछ कुछ नहीं भी दिया है। आपको अगर एक्स्ट्रा कुछ चाहिए तो उसका वो डॉक्यूमेंटेशन से आपको सब कुछ मिल जाएगा, वो सब अप्लाई करके आप सीख सकते हो। तो नेक्स्ट क्या कर रहा हूँ, एक टैब इनिशिएट करता हूँ। तो जो नोटबुक में जो टैब होता है, जैसे हम लोग अगर क्रोम में यूज़ कर रहे हो, क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो, तो वहाँ पर हर एक टैब में हम हर एक डिफरेंट डिफरेंट साइट को मैं ओपन कर सकता हूँ। तो यहाँ पर भी मैंने दो टैब टैब बनाया है। वो टैब में क्या होगा, दो एक में तो डाउनलोड होगा, एक में कुछ इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करूँगा। तो आप चाहे तो और भी टैब डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पर दो फ्रेम मैंने ले लिया, तो उसी टैब के अंदर दो फ्रेम मैंने ले लिया और फ्रेम को पैक भी कर लिया। तो कैसे पैक किया उस उस हिसाब से वो वहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। तो फ्रेम वन को मैंने क्या नाम दे दिया, ये एक डाउनलोड दे दिया। जो टैब जो फ्रेम के अंदर वो सब सारे के सारे डाउनलोड होगा, जो एक्चुअल काम करेगा। और दूसरे दूसरे में क्या होगा, ये अबाउट मी करके लिख के आएगा। उसके अंदर मैंने कुछ टेक्स्ट डालना है, कुछ इमेजेस डालना है, कुछ हमारे बारे में बताना है या software के बारे में कुछ भी बताना है बस। तो इसको हम लोग पैक कर लिया। तो इसको सेव करते हैं और रन करके देखते हैं वो कैसे दिखता है। तो यहाँ पर देख रहा है ये जो डाउनलोड का टैब है और अबाउट मी का दो टैब बन के रेडी हो चुका है। और ये बैकग्राउंड का कलर भी वो चेंज हो गया है, तो बैकग्राउंड का कलर मैंने डाल दिया इसके अंदर। तो अब तक ठीक है। नेक्स्ट, उसके अंदर कुछ बटन चाहिए, अभी कुछ लेबल चाहिए। तो पहले से देखते हैं, एक एक करके देखते हैं। तो एक पहला वाला एक लेबल्स है, वो लेबल में क्या लिख के आ रहा है, start date. So let me run. तो यहाँ पर एक लेबल आ गया स्टार्ट डेट। तो स्टार्ट डेट के बाद में हमको क्या चाहिए, यहाँ पर एक डेट सिलेक्ट करने के लिए एक जगह चाहिए, एक इनपुट चाहिए। तो वो कैसे आएगा, वो इधर से एक इनपुट डेट एंट्री लेना पड़ता है। और डेट एंट्री जो वेरिएबल में स्टोर हो रहा है S date, that is the start date. तो स्टार्ट डेट को प्लेस भी करना पड़ता है वो स्पेसिफिक लोकेशन में। तो देख लेते हैं ये प्रॉपरली प्लेस हो चुका है।
तो ये प्रॉपरली प्लेस हो चुका है। तो स्टार्ट डेट में अगर हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पर देखिए कैलेंडर ओपन हो जाता है। तो ये कैलेंडर कहाँ से आ रहा है, वो टीके जो कैलेंडर है जो उस मॉड्यूल से ये कैलेंडर आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने कोई भी डेट पिक कर सकता हूँ। यहाँ पर अगर फोर्टीन को मैंने पिक किया या ट्वेल्व को पिक किया तो यहाँ पर twelve nine twenty twenty two आ गया। तो ये डेट पिकर आ गया। अभी स्टार्ट डेट हो गया तो एंड डेट भी चाहिए, कहाँ से कहाँ तक हमको ये रेंज डालना है, तो उसके लिए ये एक लेबल भी चाहिए। ये लेबल में मैंने क्या लिख के रखा है, end date and E date में वो एंट्री ले रहा है। तो और एक बटन भी है वो let me. तो यहाँ पर क्या होगा, स्टार्ट डेट आ गया, एंड डेट भी आ गया। यहाँ पर हम लोग कोई भी डेट पिक कर सकते हैं। तो टुडे क्या है, आज अठारह तारीख है, तो by default it's taking today. Now let me now अभी क्या है, ये बटन। Now यहाँ पर एक बटन चाहिए, तो बटन ही हम लोग के लिए सब कुछ काम करेगा। तो एक बार रन करके देख लीजिए। तो ये एरर दे रहा है। क्यों एरर दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये बटन है, बटन का तो कुछ तो फंक्शन होगा। अगर हमने बटन के ऊपर क्लिक कर दिया तो क्या होगा, वो एक कमांड है, एक इंपोर्ट डेटा। तो इंपोर्ट डेटा क्या है, इसको हम लोग को डिफाइन करना पड़ता है। तो इंपोर्ट डेटा एक फंक्शन है। तो इंपोर्ट डेटा कहाँ पर है, इंपोर्ट डेटा का फंक्शन मैंने यहाँ पर लिख चुका है, मगर ये हाइड है इसीलिए वो एरर दे रहा है। तो इसको मैंने कमेंट आउट कर देता हूँ। तो अभी ये काम कर जाएगा। तो अभी देखिए ये जो स्टार्ट डेट है and end date and download, so ये पूरा का पूरा सिस्टम रेडी हो चुका है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर डाउनलोड में अब अगर आपने क्लिक कर लिया तो क्या हो रहा है, कुछ फंक्शंस हो रहा है। ये मेन पार्ट है प्रोग्राम का। तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कोई भी एक फोल्डर आप सिलेक्ट कर लो, तो उसी फोल्डर के अंदर जो डेट हमने डाला है तो वो डेट के बीच में जितने भी भाव कॉपीज अवेलेबल है, मे बी कोई संडे है, सैटरडे है या कोई हॉलीडेज है, उसको हम एडजस्ट कर लेंगे। जो भी ट्रेडिंग डेज है उसको निकाल के उसी डेट का भाव कॉपी निकाल के हम लोग इसी फोल्डर में स्टोर कर देंगे। तो ठीक है, अभी जो प्रोग्राम है, जो इंपोर्ट डेटा, इंपोर्ट डेटा कैसे काम करता है वो भी, वो तो मेन पार्ट है, वो वो पार्ट मैंने पिछले वीडियो में मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, फिर भी मैं यहाँ पर एक बार बता देता हूँ। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, पहले पहले लाइन में क्या है, एक फोल्डर ले रहा है। फोल्डर मतलब ये लोकेशन, तो लोकेशन कहाँ से आ रहा है, वो आस्क डायरेक्टरी मतलब पूछ रहा है आपसे। तो फोल्डर लोकेशन क्या है, तो आप कौन सा लोकेशन में आपका जो फाइल आएगा वो करस्पॉन्डिंग जो रेस्पेक्टिव जो डेट आप डाल रहे हो उस डेट का जितने भी भाव कॉपी होगा तो वो कहाँ पर आपने सेव करना चाहते हो तो उसका लोकेशन चाहिए। वो by default it's taking root directory.
तो वो सी ड्राइव को ले लेगा, अगर विंडोज़ या लिनक्स है तो उसका रूट ले लेगा। तो वो आपको पूछ रहा है, तो यहाँ पर जो जैसे पूछ रहा था ना, अगर आपने क्लिक किया तो ये आ गया, ठीक है। तो ये रूट डायरेक्टरी मतलब ये डी ड्राइव में चल रहा है ये कोडिंग, ये प्रोग्राम, तो ये डी ड्राइव को रूट डायरेक्टरी मान रहा है और डी डायरेक्टरी को बाय डिफ़ॉल्ट सेट कर रहा है। तो या यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो, या तो ई साइड, कोई भी टोटल पूरा कंप्यूटर में कोई भी फोल्डर आप सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तो आप आपने सिलेक्ट तो कर लिया, तो स्टार्ट डेट और एंड डेट भी चाहिए। तो स्टार्ट डेट और एंड डेट, ये जो एस डेट और एंड डेट जो वेरिएबल मैंने डिक्लेयर किया था, जो इनपुट्स थे, उधर से ये डेट ले ले रहा हूँ। तो अभी इसको क्या कर रहा हूँ, तो इस स्पेसिफिक फॉर्मेट में मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर स्टार्ट डेट और एंड डेट तो मिल गया। अभी एक मैसेज टाइप करना है, तो भाव copy downloading from this date start date to end date, तो ये लिख के आ जाएगा। तो वो इसके लिए एक वेरिएबल में मैं स्टोर कर रहा हूँ। ये जो टेक्स्ट है ये सिंपल स्ट्रिंग है, तो स्ट्रिंग को मैंने इसमें स्टोर कर रहा हूँ। और मैसेज क्या देना है, तो अभी अभी देख लीजिए, ये मैसेज का जो वेरिएबल है वो भी मैं दिखा देता हूँ। उसके बाद में वो जो फंक्शन है इंपोर्ट डेटा उसको अच्छे से समझ आए आ जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट पार्ट है क्या, हम लोग को जब वो इंपोर्ट होगा तब तो कुछ तो डिस्प्ले होना चाहिए। तो ये डाउनलोड हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, कुछ एरर आ रहा है, तो वो तो लिख के आ जाना चाहिए। तो software में हम लोग तो कैसे समझ आए वो काम कर रहा है कि नहीं। तो उसके लिए एक मैसेज टाइप करना, मैसेज बॉक्स ऑटोमेटिक वो जनरेट करेगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक टेक्स्ट में एक स्ट्रिंग वेरिएबल मैंने इंस्टेंस बना लिया। तो उसके उसके लिए वहाँ पर जो मैसेज है, पहला फर्स्ट जो welcome message है, तो मैंने डाल दिया इसको, और एक मैसेज एक टेक्स्ट फॉर्मेट में ले लिया। तो उसका फ्रंट क्या होगा, फोरग्राउंड क्या होगा, बैकग्राउंड क्या होगा, वो भी सिलेक्ट कर दिया। नाउ यहाँ पर एक स्क्रॉल बार भी चाहिए, अगर मैसेज बहुत लंबा हो गया तो वहाँ पर स्क्रॉल स्क्रॉल बार भी चाहिए ना, अगर नहीं तो मैं दिखूँ कैसे लास्ट वाला, तो स्क्रॉलर चाहिए। तो मैसेज को कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ और स्क्रॉल बार को सेट कर रहा हूँ उसके अंदर। तो अभी क्या करना है, ये मैसेज जब आएगा तो ये कैसे आएगा, टी टी के डॉट एंड। इसका मतलब क्या है, सपोज आपके पास कोई भी एक विंडो है, वहाँ पर मैसेज आप लिखते ही जा रहे हो लिखते ही जा रहे हो, तो नया जो मैसेज आएगा वो कहाँ सेट होगा, वो इन the end set हो जाएगा। तो वही आपके लिए मतलब वो वो ठीक रहेगा। तो जो पहले आया था वो ऊपर चला जाएगा, जो बाद में आ रहा है वो नीचे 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 स्टोर होते जाएगा। तो यहाँ पर भी मैंने welcome लिख दिया इनिशियलाइजेशन के लिए, तो ये ये फर्स्ट टाइम के लिए welcome हो गया। तो इसको स्क्रॉल बार को भी कॉन्फ़िगर कर दिया और मैसेज को भी प्लेस कर दिया, तो एक डायमेंशन मैंने दे दिया कहाँ प्लेस होना है, और स्क्रॉल बार को भी प्लेस कर दिया। तो अभी इसको मैंने रन करके देखता हूँ, अब देखिए यहाँ पर welcome लिख के आ गया, तो ये हमारा मैसेज बॉक्स हो गया। यहाँ पर जितने भी नोट्स आएंगे ना, software क्या कर रहा है, कहाँ से कहाँ तक काम हुआ है, कितना कोई डिले हो रहा है कि नहीं, या काम नहीं कर रहा है, नेटवर्किंग एरर है, सब कुछ इधर डिस्प्ले करना है। तो अभी और लास्ट पार्ट इसको भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंस पार्ट नहीं है। ये क्या है, ये जो अबाउट सेक्शन में मैंने डाला था ना, अबाउट मी, ये अबाउट सेक्शन में मेरे बारे में मैंने कुछ लिख के डाल दिया, तो आपके बारे में आप इधर से चेंज कर सकते हो। तो ये आपका software हो गया। तो यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पर जस्ट इमेज, वो जो पी I L जो मॉड्यूल मैंने यूज़ किया था ऊपर जो इंपोर्ट किया था, तो वो उस मॉड्यूल का काम इधर है। तो यहाँ पर टू डॉट जे पी जी जो भी एक इमेज है, ये देखिए ये जो इमेज है, ये इमेज को मैंने यूज़ करने वाला हूँ मेरे software में, वो दिखेगा। तो ये इमेज को मैंने ले लिया और इसका रीसाइज मेरे, मेरे पास जितने भी स्पेस है तो उस स्पेस में ये इमेज को फिट होना चाहिए, तो उसी का काम ये कर रहा है। तो एक बार देख लेता हूँ वो फिट हुआ है कि नहीं। तो जाता है अबाउट मी, देखिए ये परफेक्टली फिट हो गया। कोई भी इमेज हम आ, अगर यहाँ पर डाल दिया ना, तो वो अकॉर्डिंग टू हमारे जो साइज है वो साइज के बराबर उसको मैच करा लेगा। तो मेरा जो एडुकेशन है, मैं अभी किस में काम कर रहा हूँ, वो सब कुछ यहाँ पर लिख के रखा हूँ। तो and about the Bhavcopy we just have written something, but you can change it and you know very well how does it work. Okay, तो अभी तो ये इंटरफेस का पूरा का पूरा समझ में आ गया। अभी चलते हैं ये जो इंपोर्ट डेटा मेन फंक्शन है, तो इतना तक मैंने बता दिया था। तो ये इंसर्ट हो हो रहा है एंड में, और यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट किया है मैंने डेल्टा। डेल्टा क्या रिकॉर्ड कर रहा है, just difference between two days, how many days are there. And frame one dot update. Frame one क्या है, वो जो डाउनलोड का जो फ्रेम वन है, जहाँ पर हमने डाउनलोड कर रहा हूँ डेटा, तो फ्रेम वन को अपडेट कर रहा हूँ। अभी हम लोग यहाँ पर फॉर लूप डाल रहे हैं, जितने भी डेट का जो डिफरेंस है, सपोज मुझे पाँच दिन का डेटा चाहिए, तो ये आई क्या करेगा, पाँच दिन तक ये मतलब आई जीरो टू फाइव ये रन होगा। तो यहाँ पर date is equal to start date plus time delta, that is for the first date it will take itself start date and then start date plus one, that means the next date and next next करके जाएगा। तो यहाँ पर डे मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो ये सारे के सारे जो पार्ट है ये ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन करके रखा हूँ पिछले वीडियो में, आप जाइए एक बार चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर कुछ भी मतलब नया कुछ नहीं है, तो ये हो गया। अभी यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, अगर ये फाइल डाउनलोड हो रहा है मतलब क्या है, ये फाइल हमारे ड्राइव में नहीं है, If not exist मतलब ये अगर नहीं है तो मुझे चाहिए, तो ये अनजिप करके डाउनलोड करेगा। और डाउनलोड करने के बाद मुझे तो कुछ मैसेज चाहिए, तो उसके लिए क्या है, फाइल पाथ फाइल डाउनलोडेड। तो ये जो फाइल है वो फाइल के साथ हम लोग डेट भी डाला है, तो वो डेट से पता चल जाएगा ये कौन सा डेट का फाइल है। तो फाइल डाउनलोडेड मतलब वो डाउनलोड हो गया है हमारे ड्राइव में, अब मैं उसको एक्सेस कर सकता हूँ। तो ये हो गया। अगर मतलब ये फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट है आपके ड्राइव में अगर है तो इसमें नहीं घुसेगा वो, तो सीधा एल्स में चला आ जाएगा। और यहाँ पर मैसेज क्या होगा, फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, मतलब ये ऑलरेडी हमारे ड्राइव पे है, तो इसका डाउनलोड करने का कोई ज़रूरत नहीं है, स्किप कर दो। तो ये स्किप हो गया। तो ये जो टेक्स्ट मैसेज जो क्रिएट हो चुका है उसको क्या करना है, उसको तो हमें अभी मैसेज जो बॉक्स है उसके अंदर डालना पड़ेगा। तो कहाँ डालना है, वो एंड में डालना है, क्योंकि एंड में डालेंगे तभी तो हम लोग को दिखेगा नया मैसेज। तो इसको एंड में मैंने डाल दिया और फ्रेम वन को फिर से अपडेट कर दिया। अगर अपडेट नहीं करेंगे तो मैसेज तो डाल गया मगर दिखेगा नहीं, वो दिखने के लिए ये अपडेट करना ज़रूरी है। तो ये अपडेट भी हो गया। उसके बाद मैसेज सी ये एंड में चला गया, मतलब ये ये क्या कर रहा है, जो मैसेज एंड में एकदम एंड में मेरा कर्सर रहेगा, मतलब जब भी वो टाइप करके एकदम एंड में वो दिखेगा। अगर ये नहीं डाला तो ऊपर ही रहेगा, मतलब नीचे नीचे मैसेज प्रिंट होते जाएगा मगर वो नीचे नहीं आएगा बाय डिफ़ॉल्ट, वो मैं दिखाता हूँ। और ये जो मैसेज डॉट इंसर्ट, हाँ ये लास्ट में क्या कर रहा हूँ, टास्क कंप्लीटेड, मतलब सब कुछ हो जाने के बाद, तो टास्क तो completed already, I have done my job, तो ये task completed and end the program. So let me give you some demo now. अभी क्या करना है, सपोज यहाँ पर फिफ्टीन को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, fifteen to eighteen, eighteen holidays है या कुछ भी। Now download, तो let me select data folder, let me open the folder, oh sorry, let me open the data folder and let me erase all this file. Now data मैंने सिलेक्ट कर लिया, तो सिलेक्ट फोल्डर। Now ये डाउनलोड हो रहा है, तो देखिए फिफ्टीन टू एटीन, तो ये फाइल डाउनलोड हो रहा है। तो यहाँ पर जो दो ही है आपका ट्रेडिंग डेज, क्योंकि देखिए यहाँ पर फिफ्टीन और सिक्सटीन ये सैटरडे संडे है, तो दोनों डेट के लिए ये डाउनलोड करके दे दिया। तो अभी फिर से मैं सपोज इसको डाउनलोड कर, करना चाहता हूँ सेम फोल्डर में, तो ये ऑलरेडी एग्जिस्ट, तो एग्जिस्ट लिख के आ जाना चाहिए, फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, तो ये हमारे पास है।
फिर से मैंने अब अगर कुछ करने का कोशिश किया तो डाटा न्यू फोल्डर, now ये अब क्या हो रहा है, अब ये जो ऊपर का जो मैसेज है उसके एंड में ये प्रिंट होते जा रहा है और ये जो स्क्रॉल बार है बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली ये नीचे आ रहा है, मतलब एंड में ये दिखा रहा है। तो एंड में क्यों दिखा रहा है, ये क्यों ऊपर नहीं दिखा रहा है, तो उसी के लिए ये जो कोड है रिस्पॉन्सिबल है, message dot C T K dot end, मतलब ये जो लास्ट जो लाइन है वहाँ पर मेरा स्क्रॉलर को रख दो। तो ये क्या होगा, इसके आगे भी अगर कुछ आ, हमने डाउनलोड करने की कोशिश किया तो ये क्या आ जाएगा, बाय डिफ़ॉल्ट ये लास्ट कोई यहाँ पर ले लेगा। तो इस तरह से हम लोग एक software को बना सकते हैं। तो ये गेटअप रेडी हो गया। अभी आपके पास अगर ये पूरा का पूरा गेटअप रेडी हो गया तो आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, comment Python space file name डाल रहे हो तो आपको ये मिल रहा है। तो ये एज ए software, मगर ये तो सिर्फ डॉट पी वाई फाइल ही है, ये तो ई एक्स ई फाइल है नहीं जो आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो इस आ, आप क्या करना है, इसको इंस्टॉलर बनाना है, मतलब एक ई एक्स ई फाइल को जनरेट करना है। वो कैसे करेंगे, वो बहुत ही सिंपल तरीका है, वो मैंने नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बता दूंगा। तो इतना तक आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, इतना तक देख लीजिए, ये बहुत ही इजी तरीका है। आप आप यहाँ पर देख सकते हो just hundred lines of code, ये जो हंड्रेड लाइंस ऑफ कोड में मैंने एक software रेडी कर दिया। तो ये हंड्रेड लाइंस ऑफ कोड लिखने में कितना टाइम लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटा मैक्सिमम, और उसके ऊपर जो कुछ स्टडी करना है वो एक दिन में आराम से कंप्लीट हो जाएगा। तो आपके अगर कोई कंसेप्ट है, कोई आइडियाज़ है, कोई स्टॉक मार्केट रिलेटेड हो या कोई और हो, अगर डेली यूज़ कर रहे हो सेम चीज़ को, तो एक software ही बना लीजिए। तो वो क्या होगा, ये जो software होगा ना, तब आप एक क्लिक कर करने से आपको ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर कुछ भी लिखने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप आ, क्लिक कर रहे हो और ये काम कर रहे हैं। तो अब अगर आपको थर्टीन से चाहिए तो डाउनलोड बटन में क्लिक कर दीजिए, ये सिलेक्ट कर दीजिए, ये सिलेक्ट फोल्डर, बस हो गया। ये आपके लिए काम करते जाएगा, ये ऑटोमेटिकली आपके लिए काम करते जाएगा। और आप देख सकते हो यहाँ पर ऑलरेडी दो फाइल आ चुका है। तो ये काम कर रहा है, बहुत आसान तरीका है, just click by clicking something. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक कमेंट कर दीजिएगा। आपका एक कमेंट, एक लाइक मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो हो सके तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ये चैनल को, मैं आगे भी बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लाने वाला हूँ। तो please be with me and thank you, thanks for watching me.